Subscribe my YouTube channel, press the bell icon to more notifications.
So hello everybody, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my YouTube channel infotechhemu. मैं hemunaagar आपके साथ। तो आज मैं YouTube की एक ऐसी सेटिंग आपको बताने जा रहा हूँ। जब भी आप वीडियो अपलोड करते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन वगैरह सब कुछ अच्छे से डालते हैं, वीडियो का टाइटल भी अच्छे से डालते हैं, बट वहाँ पे एक सेटिंग आती है, एक प्राइवेसी सेटिंग आती है जो आपने सुना होगा सी डबल ओ पे चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट वाली आती है। और तो उसमें क्या होता है ना, दो तरह की आपको ऑप्शन दिए जाते हैं। एक तो वो जो चिल्ड्रंस के लिए वीडियो बनाई जाती हैं, जैसे एनिमेशन वगैरह वीडियो हो गए और ये सब, और एक वो जो अठारह से प्लस के लोग वीडियो देखते हैं जिसमें हम कह लीजिए गाली गलौच वगैरह के शब्द इस्तेमाल करते हैं। तो दो टाइप के यहाँ पे अगर आपकी वीडियो फैमिलियर वीडियो है और उसको बच्चे भी देख सकते हैं, बड़े भी देख सकते हैं, तो वो सेटिंग कैसे करें। मोस्टली लोग इसी चीज़ में कंफ्यूज रहते हैं। देखिए मैं आपको एक दिखा देता हूँ यहाँ पे, जैसे मैं अपने YouTube स्टूडियो ओपन करता हूँ फ़ोन में, तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे यह वीडियो है जो मेरी टिकटॉक के ऊपर। तो मतलब ये वीडियो ऐसी है जिसे कोई भी देख सकता है, बच्चे भी देख सकते हैं, बड़े भी देख सकते हैं। तो इसको जो प्रोटेक्शन एक्ट है, बेसिकली जब भी आप वीडियो अपलोड करते हैं अपने लैपटॉप, पीसी या फिर फ़ोन से अपलोड करते हैं क्रोम में जाके, तो वहाँ पे आप देखते हैं आपको कोई ना कोई ऑप्शन ज़रूर लेना पड़ता है। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे एडिट में जाते हैं, अपने ही फ़ोन से आप कर सकते हैं एडिट और हर कोई आपकी वीडियो देख सकता है, बच्चे भी। यहाँ पे आपको दिख रहा है audience, is this video made for kids, ये यहाँ पे प्रोटेक्शन एक्ट है। अब यहाँ पे देखिए दो आपको दो चीज़ें देख रहे होंगे, yes it's made for kid और no it's not made for kid. मतलब अगर ये मेड फॉर किड्स है, जैसे मैंने यहाँ पे लगाया है यस मेड फॉर किड्स, तो आपको यहाँ पे नीचे कोई ऑप्शन नहीं दिखेगा। तो सीधा आप यहाँ से आपके जो वीडियो है सिर्फ बच्चे ही देख सकते हैं, अठारह प्लस के लोग नहीं देख सकते, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है do you want to restrict your video to an adult audience, मतलब एडल्ट ऑडियंस नहीं देख सकते हैं आपकी वीडियो। अब आप चाहते हैं कि आपकी वीडियो ऑडियंस अडल्ट ऑडियंस भी देखें और बच्चे भी देखें, तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली जैसे पहले तो हम दोनों ऑप्शन के पहले तो ये इट्स मेड फॉर किड वाला ऑप्शन था, अब no it's not made for kid, इसमें आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं। सबसे पहले इसमें आपको ऑप्शन मिलेगा वो है yes restrict my video to viewer over अठारह, और मतलब अठारह से प्लस के लोग आपकी वीडियो नहीं देख सकते हैं, उन वो बिल्कुल ही नहीं देख सकते हैं। अब यहाँ पे सेकंड ऑप्शन आपको दिख रहा होगा no do do not restrict my video to viewer over अठारह, मतलब जैसे ही आप ये ऑप्शन अगर सिलेक्ट करेंगे तो इसमें अठारह प्लस के भी लोग आपकी वीडियो देख सकते हैं, पर इसमें बच्चे नहीं देख सकते क्योंकि हमने ऑप्शन ऊपर लिया हुआ है no it's not made for kid. अब आप चाहते हैं कि आ, ये वीडियो ऐसी रहे कि बच्चे भी देखें बड़े भी देखें, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको करना है no it's not made for kid, और यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन चूज़ करना है, ये yes restrict my video over अठारह। इसके बाद आपको सेव कर देना है वो वीडियो। जैसे ही आप डालते हैं उसके बाद ये आपको करना होता है। फिर यहाँ से हम एडिट में जाते हैं, तो जैसे आप एडिट करते हैं इसे एडवांस सेटिंग में जाते हैं, फिर आप यहाँ पे देखते हैं कि नॉट सिलेक्टेड, मतलब कोई भी चीज़ सिलेक्टेड नहीं है। बट यहाँ पे हमेशा याद रखिए सेकंड ऑप्शन को फिर आपको चेंज करना है। तो यहाँ पे ये वीडियो ऐसी है कि अभी अठारह से प्लस के लोग नहीं देख सकते। अब आपको इसमें क्या करना है, सेकंड कर देना option, no do not restrict my video over अठारह, मतलब आपकी वीडियो अब अठारह प्लस के भी लोग देख सकते हैं, बच्चे भी देख सकते हैं। तो ये ईजी सी सेटिंग है और ये प्रोटेक्ट एक्ट बहुत ज़रूरी है, ये लगाना भी ज़रूरी है क्योंकि कुछ वीडियो ऐसी हैं YouTube पे जो बच्चे नहीं देखते हैं, गलत इफेक्ट पड़ता है। तो यहाँ पे सेव कर देंगे हम ये। तो अब ये वीडियो मेरी ऐसी बन चुकी है कि इससे अठारह प्लस के लोग भी देख सकते हैं और बच्चे भी देख सकते हैं। अब ये देखिए यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, इसमें अब कोई ऑप्शन, देखिए ये वीडियो है तो इसे हर कोई देख सकता है, अठारह प्लस के लोग भी। देखिए ये video, this video और not show certain area तो YouTube by default age restriction video but not include ads और मोनेटाइजेशन। तो मतलब यहाँ पे अब हर कोई मेरी वीडियो देख सकता है। तो ये सिंपल सी सेटिंग होती है। तो और आपको करनी चाहिए ये सेटिंग। बेसिकली लोगों को मतलब कुछ ऐसे कंटेंट होते हैं जिन्हें पूरा फैमिली देख सकती है। तो बहुत से ऐसे यूट्यूबर कंटेंट देखेंगे जिन्हें पूरी फैमिली देखती है, जिसमें कोई भी नॉन वेज वर्ड शामिल नहीं होता है, कह लीजिए कोई भी गलत वर्ड, गाली गलौज वगैरह शामिल नहीं होते हैं। तो वो लोग ये सेटिंग कर सकते हैं। जो नए यूट्यूबर्स हैं, बिगिनर्स हैं, वो ये सेटिंग कर सकते हैं। तो उनकी वीडियो बच्चे भी देख सकेंगे, बड़े भी देख सकेंगे और काफ़ी सारे एज के लोग भी देख सकेंगे। मतलब कोई ऐसे प्रोटेक्टिविटी इसमें कोई ऐसी प्राइवेसी नहीं लगी रहेगी, ये सिंपल सी वीडियो हो जाएगी। मेरी वीडियो information technology पर होती है तो मेरी वीडियो हर कोई देख सकता है। ये बहुत ही ईजी है और बहुत ही बेस्ट तरीका है। तो और ये सिंपली कुछ नहीं करना है, आपको अपने ही फ़ोन में YouTube स्टूडियो में जाना है। कोई भी वीडियो डालने के बाद जब वो हंड्रेड परसेंट प्रोसेसिंग हो जाती है उसकी और वो आ जाती है YouTube पे, तब आपको ये सेटिंग करनी है। तो एक बार फिर बता देता हूँ, आप YouTube स्टूडियो में जाना, अपनी वीडियो को सिलेक्ट करना, कोई भी जो आपने डाली है उसको एडिट कर लेना है। फिर उसके बाद सिंपल आपको एडवांस सेटिंग में जाना है, यहाँ पे कुछ नहीं करना है। यहाँ से आप देखिए कैटेगरी भी सिलेक्ट कर सकते हैं और ये लाइसेंस, यहाँ पे आपको ऑडियंस वाला ऑप्शन दिख रहा है, इसमें जाना है, नॉट सिलेक्ट वाला आ रहा है तो उसको सबसे पहले आपको yes it's made for kid करके यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन ले लेना है। जैसे यहाँ पे ये yes restrict my video, then उसके बाद नॉट सिलेक्ट का ऑप्शन ऑटोमेटिक आ जाएगा। फिर उसके बाद आपको सेकंड ऑप्शन ले लेना है, नो डू नॉट रिस्ट्रिक्ट, और उसके बाद आपको सेव कर देना है। इससे आपकी वीडियो हर कोई देख सकेगा। तो आज की मेरी वीडियो इसी कंटेंट पर थी यार। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करना, वीडियो पर कमेंट करके बताना आपको ये सेटिंग कैसी लगी और कैसे लगे। ये बहुत ही हेल्पफुल है आपकी YouTube वीडियोस के लिए। बेसिकली वीडियो लोग डाल देते हैं पर वो नहीं जानते हैं कि वीडियो आपके बच्चे देख रहे हैं या बड़े देख रहे हैं, क्योंकि उनको इस एक्ट के बारे में ज़्यादा नहीं पता होता है। एक दिन ब्रीफ में आपको ये एक्ट बताऊंगा, क्या क्या प्राइवेसी है इस एक्ट में वो चीज़ बताऊंगा, क्यों लगाया गया वो भी बताऊंगा एक दिन ब्रीफ में, जल्द ही वो वीडियो लेके आऊँगा मैं। बट अभी की ये जो फ़िलहाल वीडियो थी वो थी कि आपकी वीडियो ऐसी हो जाए कि बच्चे भी देख सकें, बड़े भी देख सकें, मतलब कोई भी ऐसी प्राइवेसी ना लगी रहे। तो बेसिकली ये नॉर्मल सी सेटिंग थी, ये सेटिंग आप कर लेंगे तो आपकी वीडियो बच्चे बड़े हर कोई देख सकता है। तो यार मैं फिर से कहूँगा, वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी यार। और आप कोई क्वेरी चाहते हैं पूछना information technology से रिलेटेड तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट में। और आप हाँ चैनल जरूर सब्सक्राइब कर दें यार ऐसी information technology से भरी वीडियोज़ के लिए। मैं hemunaagar जुड़ा रहूँगा आपके साथ। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।